और Nitish Kumar पर Giriraj Singh ने अटैक किया है। नीतीश को डर था कि KCR अपना नाम कह देंगे, ये कहना है गिरिराज का। विपक्ष का हर चेहरा पीएम बनना चाहता है, ये भी Giriraj Singh कह रहे हैं। केसीआर अकेले में नीतीश को मंत्र देने गए थे कि पीएफआई युक्त Bihar बनाने का क्या मंत्र है, ये बता रहे हैं Giriraj Singh. जरा सुनिए।
इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं केंद्रीय मंत्री और BJP leader Giriraj Singh. Sir, KCR Patna गए, Nitish Kumar और केसीआर के प्रेस कॉन्फ्रेंस की बहुत दिलचस्प तस्वीर दिख रही है, वो वीडियो देखा होगा आपने।
देखिए, मैंने भी देखा और आपने दिखाया, पूरा देश ने देखा। ये विपक्ष, ये हमारे पास गांव में कहावत है, ये छक्का पंजा की खेल खेला जा रहा है कि कौन किसका नाम बोले प्रधानमंत्री के उम्मीदवार के लिए। Nitish Kumar को भय था, बार-बार उठ रहे थे कि खत्म करें, कहीं वो अपना नाम न कह दे कि मैं मांगने आया हूं। उधर केसीआर को लग रहा था कि ये कुछ न बोल दे। तो ये छक्का पंजा का खेल चल रहा है। सब लोग कह रहे हैं, जितने विपक्ष के लीडर हैं, शरद पवार से लेके ममता बनर्जी, राहुल, सब, कि हमें एक होना है। लेकिन प्रधानमंत्री कौन? वो आज दृश्य केसीआर और Nitish Kumar ने दिखाया। वैसे मेरा मानना है कि केसीआर कुछ और भी सिखाने गए थे, जो कान में रूम में कह के आए हैं।
क्या सिखाने गए होंगे केसीआर वहाँ पे Nitish Kumar को, क्या बोला होगा उन्होंने?
देखिए, देश की राजनीति में एक घृणित राजनीति, एक तुष्टिकरण की राजनीति, एक वोट की राजनीति, एक सामाजिक विषमता की राजनीति चल रहा है। केसीआर ये सिखाने गए कि हैदराबाद और Telengana में उन्होंने सर तन से जुदा का आंदोलन करवा रहे हैं। अब Nitish Kumar को आए कहने के लिए प्राइम मिनिस्टर बनना है तो पीएफआई युक्त और शरिया कानून युक्त Bihar बनाओ, तभी आप पीएम बन सकते हो और हिंदू मुक्त। यानी केसीआर सर तन से जुदा आंदोलन करके आए हैं, Nitish Kumar पीएफआई और शरिया कानून चल रहा है। अब ये दोनों कह रहे हैं, अब यही होगा हिंदू मुक्त भारत का एक दो तस्वीर। यही तस्वीर खींचने के लिए इनके चेहरे अब बेनकाब हो रहे हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर ऐसे सारे विपक्ष के नेता हमलावर रहते हैं जिन लोगों का आपने नाम बताया, चाहे Nitish Kumar हो, केसीआर हो या दूसरे नेता भी। लेकिन जब किसी एक नाम को लेकर बात आती है तो ऐसा लगता है कि मुंडे मुंडे मते बिना। सार्वजनिक तौर पर ऐसी तस्वीर दिख रही है, बंद कमरे में क्या होता होगा?
बंद कमरे में कभी ये तय नहीं कर पाएंगे, पहले भी हो चुका है।
और एक उम्मीदवार नहीं हो पाया, अन्य होगा। मैं तो तीसरी बात कह रहा हूं, पता नहीं आपको ठीक लगेगा या देश को लगेगा कि नहीं। ऐसे माहौल में भारत को एक मजबूत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसा चाहिए, मैं कहता हूं। अगर किसी को लगता है कि हम नरेंद्र मोदी से ज्यादा मजबूत और ज्यादा राष्ट्रव्यापी उनका लोग मानने वाले हों, ऐसी स्थिति में जैसे देश में हम राज्यों में मेयर का चुनाव नगर निगम का होता है सीधा, वैसे प्राइम मिनिस्टर का हो जाए तो लग जाएगा कि एक नरेंद्र मोदी के टक्कर का कोई व्यक्ति आज व्यक्तित्व तो खड़ा हुआ है।
इतने सालों से आप लोग सार्वजनिक जीवन में इतने प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने देखे होंगे, ऐसा प्रेस कॉन्फ्रेंस पहले कभी देखा क्या जहाँ पे दो मुख्यमंत्री बैठे हों और उठक बैठक चल रही हो, एक उठने को तैयार नहीं, दूसरा बैठने को तैयार नहीं?
ये तो अभी टेलर है, पिक्चर अभी आने दीजिए, 2024 तक देश को पिक्चर दिखाई देगा कि ये देश हित के लिए नहीं कर रहे हैं, अपने अपने महत्वाकांक्षा को लेकर। अब Nitish Kumar जिस महत्वाकांक्षा को लेके बीजेपी को छोड़ा, और केसीआर उनको कान में कहने कहेंगे बंद कमरे में कि मेरी एक्सेप्टेबिलिटी सबसे ज्यादा, कहां से माने? तो ये उठक बैठक तो अभी दो में हुआ, अगर और होगा तो उठक बैठक नहीं होगा, तीसरा तांडव होगा।
एक और मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, अब वो कह रही हैं कि आरएसएस में बहुत सारे अच्छे लोग भी हैं, बहुत सारे जेन्युइन भी हैं, और इस बात को लेकर असदुद्दीन ओवैसी ने उन पर निशाना साधा।
देखिए, ओवैसी साहब का मन मैला है, ये कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना। ये 2024 के लिए नहीं बोल रहे हैं, ये पीछे 1906 की बात कर रहे हैं, ये भारत को तोड़ने की बात कर रहे हैं। जब भी इनके जुबान से, इनके भाई के जुबान से, इनके लोगों की जुबान से, आपने हैदराबाद में देखा ना, ये किसका सम छुड़वा रहे हैं थाने से, जो कह रहा सर तन से जुदा करने का आंदोलन कर रहा। तो ये उनको संघ कहाँ से अच्छा लगेगा, उनको सामाजिक समरसता की बात कहाँ से अच्छा लगेगा। आज देश को आज नहीं तो कल संघ जो भारत के सम सुप्रभुता को, भारत के एकता को, भारत की तरक्की के लिए जीना मरना त्याग किया है, सबको पसंद आएगा जो देश को जोड़ने वाली बात करेगा, लेकिन ओवैसी तो देश को तोड़ने और बांटने वाली बात करते हैं, इसीलिए आरएसएस उनको अच्छा नहीं लगेगा।
यूपी में एक अवैध मदरसा था, उसको तोड़ा गया, आसाम में तोड़ा गया, उस बात को लेके भी एमआईएम के नेता असदुद्दीन ओवैसी पार्टी के नेता ये कह रहे हैं कि सब कुछ याद रखा जाएगा।
क्या याद रखा जाएगा? मुझे तो भीतर से दुख हो रहा है। क्या ये देश अलगाववाद को बढ़ावा दे? एक बार तो सैतालीस में देश धर्म के आधार पर बढ़ चुका है, अब और बार ओवैसी बांटना चाहते हैं, यही याद दिलाएंगे? क्या ये जरूरी नहीं है? मैं तो कहता हूं, मैं Bihar का रहने वाला हूं, Bihar के मुख्यमंत्री से भी कहता हूं कि ये सीमावर्ती राज्य है, नेपाल से भी जुड़ा है, बांग्लादेश से भी जुड़ा है, राज्यों के सीमाओं से भी जुड़ा है। हर मदरसे का एक बार से जांच हो, कौन रजिस्टर्ड है, कौन नहीं रजिस्टर्ड है, उसके हेड कौन हैं, Bihar के हैं, भारत के हैं या बाहर के रहने वाले हैं, उसकी समीक्षा होनी चाहिए।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।